उम्शान्ति हमारा जीवने की यात्रा है और इस यात्रा में कई सारी लोग मिलते रहते हैं और कई लोग कुछ-कुछ समय तक साथ-साथ चलते रहते हैं और फिर जब हम आगे-ागे बढ़ते हैं तो हमने जो करम किये है उस करम के अधार से कोई नो कोई परिस्थिती लाने के नमित कोई नो कोई व्यक्ति बन जाते हैं और जब वो परिस्थिती आती है तब हम उसको नाम देते हैं प्रॉब्लम आ गया, प्रॉब्लम है, विक्न है, क्या करू मैं और हम डर जाते हैं कैसे मैं solve करूं कैसे मैं इस problem को मिटाओं बात ये है जिसको हम problem कह रहे हैं उस problem को पहले मेरी अंदर परकने की शक्ती जाहिए जिसे हम problem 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 कह रहे हैं Really? Is it a problem? या फिर मैंने बार बार सोच सोच कर, सोच सोच कर उसको maximize कर दिया उसको बड़ा बना दिया उसको problem बना दिया Second अगर वो problem है तो okay हर problem का कोई नो कोई solution तो होता ही है ना जैसे हर lock को चावी तो होती है हर समस्या का समाधान होता ही है वैसे हर problem को कोई नो कोई solution जरूर होता है तीसरा यह problem कब मिटेगा कब मिटेगा मिटेगा जरूर मिटेगा लेकिन उसके लिए हमें कोई नो कोई सही उपाय करना चाहिए अच्छा और एक बात क्या मैं उसको सिर्फ प्राब्लेम के रूप से देखू या और कोई रूप से लाइक लर्निंग लेशन प्राक्टिकल जैसे हम देखते है ना स्कूल में देखो बच्चों को रहते एक थेरी का पेपर और दूसरा प्राक्टिकल राइट तो वैसे ही अगर हमने कुछ सोचा है थेरी आज तक कुछ सुनी है और उसका प्राक्टिकल चुल रहा है जिस्ट फॉर एक्जामबल कई बार आज और आजकल रिश्टों में कम्प्लेन आती हैं हज्बन वाइफ सास बहु यह ना मेरे पर बहुत गुसा करते हैं और जब वो गुसा करते हैं, specially wife कहती है, यह जब गुसा करते हैं ना, बस मैं वहाँ से हीली नहीं सकते हैं, मुझे सिर्फ सुनना पड़ता है, मुझे सारा सुनना पड़ता है, मैं एक शब्द बोलने सकती, मैं डर जाती हूँ, यह बहुत गुसा करते हैं, ओके, यह प्रॉब्लिम हो सकता है, हजबन वाइफ के बीच में, सास बहु के बीच में, आजकल कई बार बहुए भी सास को बोलती है, कुछ भी हो सकता है, ओके, हम बोलन पाती हूँ, तो मैं अंदर ही अंदर वह सुनते ए सुनते मेरे बारी पर असर हूरा है, मेरा बीपी शूट हो जाता है, मेरा बीपी लो रहा है, मेरा मन की energy लो हो रही है क्यों हो रही है because मेरा उस problem को face करने का तरीका सही नहीं है तो फिर मैंने उसे face कैसे करना है जिसको भी गुसा आता है जो भी रिष्टा कुसा करता है समझ लो जब वो गुसा करता है और वो हमारे सामने है हम उनके अपर गुसा नहीं कर सकते और नहीं कर पा रहे हैं, दोनों चीजे सही हो सकते, क्या हूँ नहीं करते को नहीं नहीं करना चाहिए और अपनें चाहिए पर तो फिर क्या करें, simple बात हम उस समय अगर एक बात अपने मन को कह दे जो गुसा कर रहा है ना वो acting कर रहा है acting, कितना गुसा होना चाहिए फुल गुसा होना चाहिए उसके वो full acting कर रहा है अभी जबी भी कोई acting देखते है तो उस समय हम कैसे रहते हैं प्रेक्शक साक्षे, Detach Observer बस साक्षे हो के देखो, कुछ बोलना तो है नहीं साक्षे हो के देखो, चुप बैटो, कुछ मुत बोलो सिर्फ यह कहो, Yes, You are right, You are right At least क्या हो जाएगा, सामने वाले का गुसा डाउन, डाउन, डाउन होता जाएगा This is very important, क्योंकि एक ने गुसा किया, दूसरे ने किया तो घर तो महावारत बन जाएगा, हमें वो नहीं करना है हमें सामने वाले को शांत करना है और मुझे कुद को भी शांत करना है दूसरा, और एक अच्छी बात क्या कर सकते हैं कई बार ये जो सीन है, ये जो एपिसोड है एक ने दूसरे के उपर गुसा करना ये एक दिन का नहीं होता है कई बार कोते हैं, अरे ये सालों से अमारे गर में चल रहा है सालों से, महिनों से चल रहा है हम कुछ बोल नहीं पाते हैं तो फिर क्या करना है? हो सकता है, कोई-कोई परिस्तिती कई सालों तक वर्षों तक चलती है एक आपके अंदर डेरिंग है तो आप उनको शांती से समझाओ सही क्या है, गलत क्या है शांती से समझाओ दूसरा, अगर वो कुछ भी सुनने के मूड में नहीं है तो ओके, चलो, जो लोग वानी से नहीं बदलते वो वाइबरेशन से बदलते है और वाइबरेशन स्पीक लावजर दान यो वर्ड्स हमारे वाइबरेशन ने हमारे शब्दों से ज़्यादा पावरफुल शक्ति है जादा शक्ति है तो चलो, मुझे अपने वाइबरेशन को योज करना है क्या समझे हम ये समझे ये व्यक्ति अक्चली मेरा एक प्राक्टिकल पेपर है ये मेरे अंदर की सहन शिलता मेरे अंदर शान्ती कितनी है बस उसका टेस्टिंग चल रहा है और मुझे इनका कोई भी शप्त मुझे सीरियसली नहीं लेना है मुझे सीरियसली नहीं लेना है कुछ जो बोलने है बोलने दो मैं उस समय कुछ और अलग सोचू और सिर्फ वह शांती से बस शांती से बैठाओ मनी मन उनको शांती के वाइब्रेशन देती जाओं और मनी मन ये कहूं बस आप शांत हो रहे हो आप शांत हो रहे हो आपका गुसा एकदम खतम हो रहा है आप शांती स्वरूप आत्मा हो शांती स्वरूप आत्मा हो क्या ये vibration हम अपने मन से दे सकते हैं क्या हम ये thoughts कर सकते हैं why your vibration speaks louder than your words अगर मैं कुछ नहीं बोल सकते हैं मैं काली इतना तो करू क्या हो जाएगा yes, हम शान्त रहे हम धारियता को धारन किये रहे positive vibration भीचते रहे क्या हो जाएगा उनका गुसा automatic शान्त हो जाएगा घर का महूल अच्छा हो जाएगा और उन्हें अपनी कमी गल्ती समझ में आ जाएगे हम यही चाहते हैं कि वो अपने आपको सुधारे गुसा शान्त, घर शान्त, रिष्टा शान्त ओके? ओम शान्ते करता शान्त